News now live हर जुर्म का पर्दाफाश।
नमस्कार, आप देख रहे हैं LIVE NEWS NOW, आपके साथ मैं हूँ अंशु। पुलिस द्वारा मंत्री को रोके जाने की सूचना मिलने पर कार्यकर्ताओं में भारी आक्रोश। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि रहे पूर्व मंत्री बसपा नेता अंबिका चौधरी की अनुपस्थिति में आयोजकर्ता ने ही किया पुल का उद्घाटन। आयोजकर्ता ने कहा, भाजपा मंत्री उपेंद्र तिवारी के इशारे पर कार्यक्रम को विफल करने के लिए की गई है साजिश। बताया कि हमने अपने निजी और गांव के लोगों से चंदा लेकर बनवाया है पुल, जिसका पूर्व मंत्री अंबिका चौधरी से करना चाहते कराना चाहते थे उद्घाटन। निजी खर्चे से बनाए गए पुल को बीएसपी पार्टी के पूर्व मंत्री अंबिका चौधरी करना चाहते थे उद्घाटन।
कि माननीय उपेंद्र तिवारी मंत्री जी कुछ करने की स्थिति में है नहीं, जनता ने उनको नकार दिया है और उनको ये लग रहा है कि अगर जो कोई भी सामाजिक कार्यकर्ता कुछ भी काम कर दे, कोई भी सामाजिक कर्ता कुछ भी कार्य कर दे और उसके बाद हम जाके मिनिस्टर हैं तो प्रशासन के बल पे उसका उद्घाटन कर देंगे। जनता चलाक हो गई है, जनता जागरूक हो गई है। अगर जो प्रशासन के लोगों की हैसियत है तो यहाँ आए और मैं उद्घाटन कर रहा हूँ, हमारी गिरफ्तारी करे।
तो अ, ये बताइए अ, ये जो पीपा पुल आपने अ, बना बनवाया है अपने खर्चे से, गांव के खर्चे से, कितनी आबादी को जोड़ रहा है ये पुल?
ये 15 से बीस हजार आबादी को ये पीपा पुल संचालित करता है।
कितने लोग? जी।
कोट मझरिया, रामपुर, नई बस्ती, इंदरपुर, थमनपुरा, हसनपुरा, मिल्की, मठिया, ये तमाम लोग जो 20 किलोमीटर दूर से यहाँ से आज के डेट में <coughs> रामपुर में किसी की तबीयत खराब हो जाएगी, बलिया पहुँचना होगा तो इनको पहले चित बड़ा गांव जाना होगा, न रही जाना होगा, फिर ये बलिया जाएंगे। आज के डेट में इतनी सुगमता हो गई है कि यहाँ से ये बंधा पार किए और मुश्किल से 5 किलोमीटर की दूरी पर सागर पालिए, 5 किलोमीटर, 20 किलोमीटर की दूरी है पीपा पुल।
देखिए, रामपुर चिट में एक कार्यक्रम था जिस कार्यक्रम की अनुमति प्रशासन ने दिया था और वहाँ जन सहयोग से एक पेंटून पुल, एक कच्चे पुल का निर्माण गांव वालों ने किया था और उस पुल का दो महीने से पुल चल रहा था। गांव वालों ने आमंत्रित किया था। वो उपेंद्र पांडे जी ने उसमें ज़्यादा सहयोग किया था, तो उनको भी बुलाया था और उन्होंने मुझे बुलाया था उस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में। गांव वाले धन्यवाद ज्ञापित करना चाहते थे कि भाई आपके प्रयास से हम लोगों की ये बड़ी कठिनाई दूर हो गई है। यद्यपि उस गांव में मैंने बहुत काम किया है, हर काम वहाँ का मैंने ही करा है अभी तक। विद्युतीकरण, सड़क, गांव की कटान का को बचाने का काम, बहुत सारा काम, सभी काम। तो वो लोग धन्यवाद देने के लिए बुलाना चाहते थे और वो कार्यक्रम तय था। मैं एक गाजीपुर में यूसुफपुर मोहम्मदाबाद के कार्यक्रम से लौट रहा था तो नरही थाने पर सीओ सदर, तहसीलदार सदर, इंस्पेक्टर नरही और इंस्पेक्टर चितबड़ा गांव ने फोर्स के साथ मुझे रोका और उन लोगों ने मुझे कहा कि आप रामपुर चीट जा रहे हैं? मैंने कहा हाँ जा रहा हूँ। उन्होंने कहा नहीं आप मत जाइए क्योंकि परमिशन, हमको तहसीलदार ने बताया कि साहब वो परमिशन निरस्त हो गई है और जब मीटिंग की परमिशन नहीं है तो आपका जाना उचित नहीं है। मैंने कहा ठीक है, अगर परमिशन नहीं है तो मैं वहाँ नहीं जाऊँगा। लेकिन ये ये प्रशासन का ये रवैया जिन राजनीतिक दखलंदाजी की वजह से किया गया है ये उचित नहीं है, ये बहुत गलत है कि आप एक बार अनुमति।
तो फ़िलहाल की हम खबरों में बस इतना ही। बाकी की छोटी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए LIVE NEWS NOW. नमस्कार।